आपकी क्लास में नहीं है। एक्टिविटी एट कह रही है just as poems poems have symbols and India has symbols, stories have often have symbols too. जैसे पोएम्स के पास सिम्बॉल्स होते हैं, भारत के पास सिम्बॉल्स है, वैसे ही काफ़ी सारी स्टोरीज में भी सिम्बॉल्स होते हैं। Many stories use animals as symbols. तो जैसे पंचतंत्रा की कहानी आ गई, हम कहते हैं ना कुछ जानवर लालच रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ वीरता रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ अच्छी दोस्ती रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे आपने खरगोश और रैबिट वाली रैब रैबिट और टॉटॉइज वाली स्टोरी सुनी होगी कि किस तरीके से टॉटॉइज जो है वो धीरे धीरे चलता है, रैबिट और टॉटॉइज की रेस, कछुए की रेस, रैबिट फटाक से भाग जाता है, आगे जाके सो जाता है। तो रैबिट यहाँ पे आलसी इंसान का प्रतीक है और टॉटॉइज उस इंसान का प्रतीक है जो धीरे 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 चल रहा है, रुक नहीं रहा है, थक नहीं रहा है। तो ऐसा इंसान अपनी मंजिल पे पहुँच ही जाएगा। तो इस तरीके के सिम्बॉल्स की बात यहाँ पर आपकी टेक्स्ट बुक कह रही है। For example, many stories use the lion as a symbol of royalty. How many times have you heard that a lion is a king? Different people can give the same symbol for different meanings. For some people, cat symbolize long life, but other people might say black cat symbolize bad luck. तो आपने ऐसी बहुत सारी कहानियाँ पढ़ी होंगी जिसमें शेर को जंगल का राजा कहा गया है। कुछ लोग कैट को यानी बिल्ली को लंबी उम्र की सिंबल समझते हैं, कुछ लोग ब्लैक कैट को आ, बुरा लक, बुरा नसीब भी मानते हैं, कहते हैं ना बिल्ली रास्ता काट गई है। तो इस तरीके से लोग अपने अपने मन मुताबिक इन सिंबल्स को लेते हैं। In many parts of India the cow is a symbol of many things for many people. और देश में गाय भी लोगों के लिए अलग अलग सिंबल है। कहीं पे गाय माता है, कुछ लोग गाय की बलि चढ़ाते हैं, अलग अलग मतलब लोगों का बिलीव होता है। Read the story carefully to yourself. Mark any word that you don't understand. Use a dictionary, internet, आप इन सब चीज़ों की यूज़ कर सकते हो बच्चों, और आप एनिमल्स को एज अ सिंबल सोच सकते हो। तो हम बात कर रहे हैं न्यू स्टोरी की, देखते हैं क्या है ये story. The fox and the rabbit, यानी एक लोमड़ी और एक खरगोश की स्टोरी है। There was once a very clever fox who loved to brag of his cleverness. एक चालाक लोमड़ी थी जिसको हर वक्त अपने गुणगान करना, अपनी क्लेवरनेस यानी अपनी चालाकी पे बहुत ज़्यादा जिसे घमंड था। One day he said to the rabbit, I am so clever. He said that I know a hundred ways to escape enemies. उसने कहा एक बार एक रैबिट को कि मैं इतना चालाक हूँ, इतना चालाक हूँ कि मुझे सौ तरीके आते हैं दुश्मन से पीछा छुड़ाने के या दुश्मन के पास से गायब होने के।
तो रैबिट कहता है wow the rabbit said I have only one but it works well. Rabbit ने कहा कि मेरे पास तो बस एक ही तरीका है, लेकिन वो अच्छा काम कर देता है। The fox said you should listen to me I will teach you many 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 more. तो जो फॉक्स है उसको अपनी गुणगान करने के बड़ा शौक होता है। वो कहता है कि तुम मुझे सुनो ध्यान से, मैं तुम्हें बहुत सारे तरीके सिखाऊँगा। You should know many ways to escape like I do. तुम्हें भी मेरी तरह मेरी कॉपी करनी चाहिए। कुछ लोग होते हैं ना जो सोसाइटी में अपने ही बखान करते रहते हैं, हर किसी को बोलते हैं मेरी तरह करो, मेरी तरह करो, इस तरीके से। Just at that moment, the fox and the rabbit heard the cry of a pack of hunters coming towards them. और बस ये दोनों आपस में बात ही कर रहे थे कि उन्होंने जोर से आवाज़ें सुनी कि उनकी तरफ कोई हंटर्स आ रहे हैं। Immediately the rabbit leaped down his hole and was gone. अब जो रैबिट था उसे तो एक ही तरीका आता था कि बस जाकर बिल में छुप जाना, तो वो तो फटाक से बिल में जाकर छुप गया। उसने उसको तो और कोई तरीके आते ही नहीं थे, एक ही आता था, तो वो फटाक से भाग गया। He called back to the fox, this is my plan. उसने कहा कि भाई मेरा तो यही प्लान है, मैं तो बस ऐसे जाके छुप जाता हूँ। What are you going to do? तुम क्या करने वाले हो? The fox thought uh, first of one way, then another, then he thought of a better way, then he considered another way, and while he was thinking of all his clever choices, the hunters caught him up and he was soon carried off. तो उसने जो रैबिट था अपने आप को चालाक समझ रहा था, कभी वो एक तरीका सोचता, कभी दूसरा, कभी और अच्छा तरीका सोचने की कोशिश करता, और इन सब सोचने की कोशिश में वो पकड़ा गया और हंटर्स उसे वहाँ से ले गए। इसका मतलब बच्चों ये है, इससे हमें ये शिक्षा मिलती है कि हम कोई भी काम करते हैं तो हमें बस एक ही तरीके से बेस्ट तरीका सोचना चाहिए। उसको हज़ार तरीके में जब हम लग जाते हैं, कहते हैं ना कि दो नावों में या एक से ज़्यादा नावों में सवार होकर हम सारे काम बिगाड़ देते हैं, तो उसी तरीके से आप किसी भी एक चीज़ में परफेक्ट हो जाइए। अगर आप बार बार अलग अलग तरीके सोचेंगे तो आप एक भी चीज़ में परफेक्ट नहीं हो पाएंगे। तो ओवर स्मार्ट होने के चक्कर में ये जो फॉक्स था ये पकड़ा गया, और रैबिट ओवर स्मार्ट ना होने के चक्कर में उसने बस एक ही प्लान पे ध्यान दिया और वो वही यूज़ करता था और उसकी जान बच गई। अब देखो बच्चों, activity nine. One way that we know that the fox and the rabbit are symbols is because they do not represent real foxes or rabbit. हमें ये तो समझ में आ गया कि रैबिट और फॉक्स एक सिंबल है। यहाँ पे हम किसी को आ, मतलब किसी के बारे में बात कर रहे हैं जिनको हम मैंने रैबिट और फॉक्स ऐसा नाम दे दिया है, क्योंकि हमें पता है रैबिट और फॉक्स कभी आपस में बात नहीं करेंगे, और वो भी English में, वो तो पॉसिबल ही नहीं है। When something it is not symbolic, when it only represents exactly what it is What it is in real life and nothing else. We say it has its literal meaning. Literal, literary and literature are all related to the word for letters, for words. The literal meaning of a word is its exact factual meaning. तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि बिल्कुल सही बात हम फैक्ट बताने की कोशिश कर रहे हैं वर्ड्स को अलग यूज़ करके। For example, if your friend says I am dead tired, अगर आपका दोस्त कहेगा हाय मैं मर गया, थक गया, तो वो मर नहीं गया है, वो तो जिंदा है ना। You know that your friend is not literally dead because he is alive and taking talking to you. He is exaggerating. वो इतना ज़्यादा फेंक रहा है, इसको बढ़ा रहा है कि मतलब वो बहुत ही ज़्यादा थक गया है। वो आपको जोड़ने की कोशिश कर रहा है कि वो इतना थक गया है कि आप समझ लो कि वो थक कर मर ही गया है। He is not using the literal meaning of the word dead. तो यहाँ पे इस तरीके से हम लोग भी अपने दोस्तों के साथ अक्सर ऐसा बोलते हैं, हाय मैं तो मर गया, ये हो गया। तो इस तरह से हम चीज़ों को सिंबलाइज सिंबलाइज करते हैं। We know that the fox and the rabbit story is not literally about foxes and rabbits. Real foxes and rabbits do not have con- conversation about cleverness. At least they don't have such conversations in English. तो रियल में जो फॉक्स होता है, रैबिट, वो तो कभी आपस में बात भी नहीं करते, और अगर करते भी तो एटलीस्ट English में तो नहीं करते हैं। One way to think about the meaning of a symbolic story is to think about things in real life that are like the symbols in the story. What kind? तो अब हम ऐसे ही सिंबल्स की बात करेंगे। यहाँ पे अलग-अलग हम लोगों को जोड़ने की कोशिश करेंगे फॉक्स से, रैबिट से। What kind of person might act the way of the fox does? तो जो ओवर स्मार्ट होते हैं, जो अपने आप को आपसे बेटर प्रूव करने की होड़ में लग जाते हैं, रेस में लग जाते हैं, वो हमेशा फॉक्स की तरह होते हैं। What kind of person or characteristic of a person might the rabbit represent? तो रैबिट जो होगा बड़ा ही शांत होगा, डिसेंट होगा, समझदार, जिसको हम वाइज मैन कह सकते हैं, वो ऐसा हो सकता है। Is the rabbit clever or foolish? तो रैबिट आपकी नज़रों में स्मार्ट है या बेवकूफ़ है? तो मेरी नज़रों में तो वो बिल्कुल स्मार्ट है, उसने कोई बेवकूफ़ी नहीं की, उसकी जान भी बच गई, वो ओवर स्मार्ट भी प्रूव नहीं हुआ। Is he brave or cowardly? बिल्कुल ब्रेव है उसने, मतलब कहा जाता है ना कि समझदारी और बेवकूफ़ी में बस एक पतली सी बॉर्डर है, तो उसने कोई बेवकूफ़ी नहीं की कि मैं स्टाइल मार लेता हूँ या मैं दूसरा रास्ता ढूंढ लेता हूँ। उसने बस समझदारी की कि जो भी हंटर है वो उससे डेफिनेटली ज़्यादा शक्तिशाली होगा, उसने बस चुपचाप से जाकर अपना डिफेंस कर लिया। In real life, what might uh, behave the way the hunters do? Coming in quickly and ending the conversation the way they do. तो रियल लाइफ में भी ऐसा होता है क्या? तो हाँ, बहुत बार होता है। Discuss these ideas with the group and work together to write the paragraph. तो आप अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में बातें कीजिए और इस पैराग्राफ को कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। जैसे our group thinks that the fox symbolises dash dash dash, हम ऐसा सोच रहे हैं, वैसा सोच रहे हैं, ऐसे करके आप इस पैराग्राफ को कंप्लीट कीजिए। तो बच्चों, आप ऐसे अपने फ्रेंड्स के साथ में इस पैराग्राफ को भी कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद है, देखो एक्टिविटी टेन में read the story to yourself, mark any words you don't understand, use dictionary, यानी आपको जो चीज़ समझ में नहीं आती आप उसके लिए डिक्शनरी का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे तो मैं आपके लिए हूँ ही। One night Emperor Akbar dreamt that he had lost all his teeth except one. तो एक रात को राजा अकबर ने आ, ऐसा सपना देखा कि उनके सारे दांत टूट गए हैं, बस एक ही बचा है। The next morning he invited all the astrologers of his kingdom to interpret this dream. तो राजा अकबर ने अपने महल में सभी जो भी उनके एस्ट्रोलॉजर्स थे, यानी नसीब के बारे में, जो भी उनकी नसीब के बारे में, उनके फ्यूचर के बारे में बताने वाले थे, उनको बुलाया और उनसे पूछा कि इस ड्रीम का मतलब क्या है, इस ड्रीम को आप कैसे इंटरप्रेट करेंगे, यानी सोचेंगे, समझेंगे। After a long discussion, the astrologers prophesied that all his relatives would die before him. और लॉन्ग डिस्कशन चला उन सभी एस्ट्रोलॉजर्स के बीच में और उन्होंने ये मतलब निकाला कि जो अकबर के रिलेटिव्स हैं वो सभी अकबर के पहले मर जाएँगे। Emperor Akbar was very upset by this interpretation and so sent away all the astrologers without any reward. तो एम्परर अकबर जो थे वो बड़े ही अपसेट हो गए इस इंटरप्रिटेशन के साथ और उन्होंने सारे एस्ट्रोलॉजर्स को बिना किसी रिवॉर्ड के भेज दिया। रिवॉर्ड मतलब प्राइज के। Later the, that day, Birbal entered the darbar. Emperor Akbar related his dream and asked him to interpret it. तो लेटर उस दिन में बीरबल ने क्या किया, अकबर के दरबार में गए और अकबर को उन्होंने, अकबर ने अपने ड्रीम के बारे में बीरबल को बताया। After thinking for a while, Birbal replied that the emperor would live a longer and more fulfilled life than any of his relatives. तो बीरबल ने कहा उनको कि आप, आप अपने पूरे परिवार में अपने सारे रिलेटिव से ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी जिएंगे। तो दोनों ने कहा तो सेम ही था, एस्ट्रोलॉजर्स ने और इन्होंने, लेकिन कहने का तरीका और एक्सप्लेन करने का तरीका इम्पॉर्टेंट होता है जो लोगों का दिल जीत लेता है। तो Emperor Akbar was pleased with Birbal's explanation and rewarded him handsomely. तो एम्परर बड़े खुश हो गए और उन्होंने उसको हैंडसमली बड़ा खुशी से क्या कर दिया, रिवॉर्ड कर दिया और, अ, उनको वहाँ से भेज दिया। तो अब देखो, Many people believe that their dreams have symbolic meaning. बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं उनको जो ड्रीम आया है उसका कोई मीनिंग है। But people may interpret the symbols very differently. For example, many people dream of problems that they are having in life. बहुत सारे लोगों को ड्रीम, बहुत सारे लोगों को जो ड्रीम आता है उसमें वो लोग सोचते हैं कि लाइफ में कोई प्रॉब्लम आने वाली है। But some people might think of their problem as a huge mountain that needs to be overcome. लेकिन कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि ये जो प्रॉब्लम आई है इस पे हमें सोच विचार करना है और हमें इससे आगे बढ़ना है। Another person might dream of a problem as a locked doors, locked door that needs a key. और कुछ लोग ये सोचते हैं कि जो प्रॉब्लम है हमें इसका रास्ता निकालना होगा, ये एक लॉक्ड डोर की तरह है, अब हमें सोचकर इसकी चाबी ढूंढनी है जिससे प्रॉब्लम हम हटा सकें। Another might see a high wall as a symbol of a problem. कुछ लोगों को एक बंद दरवाज़ा दिखता है सपने में, वो प्रॉब्लम समझते हैं। कुछ लोगों को बड़ी सी दीवार एक प्रॉब्लम की तरह नजर आती है। In the activity about the rabbit and fox, you thought about ideas and people that could be symbolized by the rabbit and the fox. Now think about objects that might symbolize some ideas. Use ideas from your own thoughts or dreams or think about stories and poems you have heard. तो आपने इस फॉक्स और रैबिट की स्टोरी में से बहुत सारे सिंबल्स आपके दिमाग में भी आए होंगे, तो आप ऐसे सिंबल्स को लेकर एक स्टोरी बनाने की सोचिए और उसे लिख दीजिए। और या फिर अगर आपने कोई पोयम ऐसी सुन रखी है तो उस वो भी आपको याद आ रही होगी। तो बच्चों देखो यहाँ पर think of some different objects that symbolize these idea, तो a problem might be symbolized by dash, या ऐसे आप इस तरीके से इस पैराग्राफ को कंप्लीट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर है share your ideas with your classmates, make a chart showing how many different symbols your classmates thought of. तो किस तरीके से आपका क्लासमेट प्रॉब्लम को सिंबलाइज करता है, अलग-अलग ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है सॉल्यूशन से, तो ये ब्लॉक में आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बच्चों यही था हमारा चैप्टर एक्सप्लोरिंग सिंबल्स, और ये बड़ा मज़ेदार चैप्टर था, बहुत सारी मज़ेदार कहानियाँ हमने जानी और काफ़ी सारे अच्छे-अच्छे नए-नए शब्द भी सीखे। स्टूडेंट्स अगर आपको चैप्टर समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो please like, share and subscribe your favourite channel Knowledge is Wisdom.